हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट Parathyroid Gland के। Parathyroid Gland जो एक इंडोक्राइन ग्लैंड है, इससे पहले हम दो इंडोक्राइन ग्लैंड्स पे बात कर चुके हैं, that is pituitary gland and thyroid gland पे। Thyroid gland की जब हम Thyroid Gland के बारे में स्टडी कर रहे थे तो उस दौरान जो है Thyroid Gland के का स्टडी करते समय ही Parathyroid Gland का जो है नाम आया था। चूँकि जो Parathyroid Gland का Location होता है वो Thyroid Gland के बाईलोब्ड structure पे ही प्रेजेंटेड होता है। तो आपके सामने जो फिगर दिया हुआ है ये Thyroid Gland का फिगर है। इसमें आप लैरिंग्स के नीचे जो नेमिंग दी हुई है पैराथायरॉयड, उस नेमिंग को अगर देखें तो ग्रीनिश जो है आपको कुछ डॉटेड डॉटेड structure में दिखाई देगा, वो Parathyroid Gland को इंडिकेट किया गया है। ठीक है, तो चूँकि जो एच शेप्ड Thyroid Gland होता है ये बाइलोब्ड structure होता है, तो प्रत्येक लोब पे दो Parathyroid Gland पाए जाते हैं इन Human body. ओके, तो हम इस ग्लैंड के बारे में जो स्टडी करने जा रहे हैं, इस ग्लैंड में हम बात करेंगे ग्लैंड के Location की, जो हमने अभी देखा कि चार संख्या होती है Parathyroid Gland की, या कह सकते हैं टू पेयर होते हैं, स्मॉल ग्लैंड्स होते हैं। प्लेस्ड कहाँ है, प्रेजेंट कहाँ है, इनकी उपस्थिति कहाँ पे है, तो Thyroid Gland पे। स्मॉल होते हैं, रेडिश या yellowish, flattened Oval ovoid gland होते हैं। ठीक है, पार्शियली एम्बेडेड होते हैं डॉर्सल सरफेस पे थायराइड के लिए, थायराइड के, और प्रत्येक लोब पे दो structure जो है पाया जाता है। आ, अगर इस Parathyroid Gland के structure की बात करें तो प्रत्येक Parathyroid Gland, प्रत्येक Parathyroid Gland जो होता है ये आ, क्या होता है कि आ, घिरा हुआ होता है, घिरा हुआ होता है। चूँकि एम्बेडेड है, सबसे पहले तो ये एम्बेडेड है कहाँ पे, तो Thyroid Gland के डॉर्सल सरफेस पे एम्बेडेड है, और प्रत्येक Parathyroid Gland इन्वेलप्ड किया गया होता है, एक पतली सी खोल लगी होती है उसके चारों तरफ फिब्रस कनेक्टिव टिश्यू की। और जो Parathyroid Gland होता है ये बना होता है एक डेंसली पैक्ड पॉलीगोनल सेल्स के समूह का। ठीक है, डेंसली पैक्ड, डेंस तरीके से, घने तरीके से पैक्ड हुए पॉलीगोनल सेल्स का एक समूह से जो है बना हुआ होता है। और ये समूह जो है एम्बेडेड होता है, ये समूह जो है एम्बेडेड होता है कहाँ, तो हाईली वैस्कुलर स्ट्रोमा में। हाईली वैस्कुलर स्ट्रोमा में, वैस हाईली वैस्कुलर क्यों बोला गया है, क्योंकि वहाँ पे क्या है कि जो ब्लड सप्लाई है वो क्या होती है, अच्छी होती है, वेल होती है। और फिर आगे बताया गया कि ये जो सेल्स हैं पॉलीगोनल सेल्स जिन्हें कहा जा रहा है, ये दो प्रकार की होती हैं। हॉर फर्स्ट है हार्मोन सेक्रेटिंग प्रिंसिपल सेल या चीफ सेल इसे कहा जाता है, और दूसरा है ऑक्सीफिल सेल जिसका फंक्शन क्या है, अननोन है, जिसका फंक्शन अभी ज्ञात नहीं है। ठीक है, hormones की बात करें और hormones के फंक्शन की, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि hormones एंड फंक्शन दिया हुआ है। तो Parathyroid Gland जो है, सबसे पहले आपको बता दें कि Parathyroid Gland जो है ये सिंगल हार्मोन जो है सिक्रेट करता है। Parathyroid Gland जो है ये सिंगल हार्मोन सिक्रेट करता है। कौन सा हार्मोन? तो that is parathormone. Parathormone PTH, या इस हार्मोन को कॉलिप्स हार्मोन भी कहा जाता है, कॉलिप्स हार्मोन भी कहा जाता है। Parathyroid Gland secrete करता है पैराथॉर्मोन। इस हार्मोन को कॉलिप्स हार्मोन भी कहा जाता है क्योंकि कॉलिप्स ने ही इसकी खोज की थी, डिस्कवर किया था और आइसोलेट किया था इस हार्मोन को। आगे देखेंगे क्या दिया हुआ है कि it regulates, सबसे पहले बता दें आपको होमियोस्टेसिस में जो है इस पैराथॉर्मोन का, पैराथॉर्मोन का, Parathyroid Gland के इस सिंगल हार्मोन का जो है कंट्रीब्यूशन किसमें होता है, तो होमियोस्टेसिस में होता है। कैसे होता है? तो चूंकि ये रेगुलेट करता है concentration of calcium phosphate ion in blood, calcium और फॉस्फेट आयन का कॉन्सेंट्रेशन जो होता है वो ब्लड में रेगुलेट किया जाता है पैराथॉर्मोन के द्वारा, ठीक है। आ, और कहाँ पे, तो in extra cellular fluid ECF में, और इस तरीके से ये कंट्रीब्यूट करता है होमियोस्टेसिस में। और साथ ही क्या क्या होता है इसका फंक्शन, तो क्या होता है कि it lowers the serum phosphorus, it lowers the serum phosphorus by increasing urinary excretion of phosphate but decreases excretion of calcium. क्या करता है कि सेरम फॉस्फोरस, जो सेरम में फॉस्फोरस की मात्रा होती है वो क्या होता है कि आ, उसकी मात्रा को कम कम किया जाता है by increasing urinary secretion. Urine के द्वारा एक्स, जो एक्सक्रीशन होता है वो उसमें बढ़ जाता है, फॉस्फेट की मात्रा बढ़ जाती है, लेकिन कैल्शियम का एक्सक्रीशन जो होता है वो घट जाता है। फिर आगे बताया जा रहा है कि it increases concentration of calcium in blood plasma by mobilising calcium from bones. और चूंकि ये पैराथॉर्मोन जो है या कॉलिप्स हार्मोन कहें तो ये uh, जो हमारे ब्लड प्लाज्मा में कैल्शियम का कॉन्सेंट्रेशन होता है वो उसको बढ़ाता है, क्योंकि हमारी बोन्स से, बोन में जो कैल्शियम प्रेजेंट होता है उन उस कैल्शियम को मोबिलाइज करने में हेल्प करता है ये हार्मोन। और इस तरीके से हमारे ब्लड प्लाज्मा में कैल्शियम का जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो इंक्रीज कर दिया जाता है इस हार्मोन के द्वारा। और साथ ही ये हार्मोन जो है इन्हेंस करता है, क्या करता है हार्मोन इन्हेंस करता है, इन्हेंस करता है rate of calcium absorption from intestine. हमारे इंटेस्टाइन से जो कैल्शियम एब्जॉर्प्शन की जो प्रक्रिया होती है उसको क्या करता है ये, तो उसके रेट को इन्हेंस कर देता है। अब साथ ही हम यहाँ पे देखेंगे फिगर, जो फिगर आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे, ये Parathyroid Gland का फिगर है, ठीक है, जो हमने अभी इससे पहले देखा। Parathyroid Gland जो है क्या बताया जा रहा है, फिगर नंबर ए और फिगर नंबर बी, दो फिगर्स यहाँ पे इंडिकेट किए गए हैं। फिगर नंबर ए जो है, फिगर नंबर ए में आपको देखने को मिलेगा कि फिगर नंबर ए, इसको क्लियरली देखते हैं यहाँ पे। हाँ, फिगर नंबर ए में आपको देखने को मिलेगा Parathyroid Gland जो इम्बेडेड है सरफेस में ऑफ थायराइड। दूसरा है अल्ट्रा structure ऑफ पैराथायरॉयड। तो सबसे पहले पहले फिगर को देखेंगे तो पैराथायरॉयड, ये Parathyroid Gland की नेमिंग है, यहाँ इंडिकेट किया जा रहा है पैराथायरॉयड को। ये रहा structure पैराथायरॉयड का, जो थायराइड फॉलिकल्स से क्या हुआ है, घिरा हुआ है, थायराइड फॉलिकल्स से घिरा हुआ है। और कैप्सूल ऑफ थायराइड भी यहाँ नेमिंग ए फिगर में दिखाया गया है। वहीं अल्ट्रा structure ऑफ पैराथायरॉयड में देखें तो इसमें क्या है कि चीफ सेल्स, दो प्रकार के सेल्स बताई गई थी, chief cells and oxyphil cells. Chief cells hormone secreting cell है और ऑक्सीफिल सेल जो थी ये इस ये अननोन फंक्शन है इसका, ठीक है, अननोन फंक्शन है इसका ऑक्सीफिल सेल का। और वहीं ब्लड कैपिलरीज पाई जा रही हैं, आपको देखने को मिल सकते हैं यहाँ पे ब्लड कैपिलरीज हैं और कैप्सूल structure को बताया गया। ये अल्ट्रा structure हो गया पैराथायरॉयड, Parathyroid Gland का। तो अब इसके बाद यहाँ हमने देखा फिगर, अब आगे देखेंगे Regulation activity कैसे होती है, Regulation activity कैसी होती है Parathyroid Gland की, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि secretion of parathyroid hormone, secretion of parathyroid hormone that is parathormone is controlled, ये कंट्रोल किया जाता है किसके द्वारा, कंट्रोल्ड बाय कॉन्सेंट्रेशन या level of calcium ion in blood. हमारी ब्लड में कैल्शियम आयन का जो, हमारी ब्लड में प्रेजेंटेड जो कैल्शियम आयन का जो लेवल होता है या कैल्शियम आयन का जो कॉन्सेंट्रेशन होता है, ठीक है, वो कंट्रोल करता है पैराथायरॉयड हार्मोन के, आ, के एक्टिविटी को, ठीक है। अगर हाइप हाइपोपैराथायरॉयडिज्म हो जाए, मतलब कि पैराथायरॉयडिज्म, पैराथॉर्मोन का सिक्रेशन अगर कम हो, कम हो जाए या कह सकते हैं कि अंडर सिक्रेशन हो, तो क्या होता है, तो अंडर सिक्रेशन ऑफ पैराथॉर्मोन क्या कॉज करता है, तो सबसे पहले तो ये रेयर होता है, दुर्लभ होता है, जल्दी पाया नहीं जाता, लेकिन कॉज क्या करता है, अगर हो जाए तो कॉज करता है कैल्शियम लेवल इन ईसीएफ, हमारे जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में कैल्शियम की मात्रा होती है वो उसको गिरा देता है, कैल्शियम की मात्रा को में कमी ला देता है, जिसे हाइपोकैल्सीमिया कहा जाता है। तो साफ साफ कह सकते हैं कि हाइपोपैराथायरॉयडिज्म से हाइपोकैल्सीमिया होता है और इसके साथ ही फॉस्फेट की मात्रा में बढ़ोतरी होती है, तो हाइपर फॉस्फोफेटेमिया भी हो जाता है। और इसके फल स्वरूप क्या होता है, ये रिजल्ट क्या होता है इससे, तो सस्टेन्ड कॉन्ट्रैक्शन होता है मसल्स में, हमारी मसल्स में सस्टेन्ड कॉन्ट्रैक्शन, एक, एक संकुचन जो होता है वो बना रह जाता है और इस अवस्था को टिटैनी बोला जाता है, इस अवस्था को टिटैनी बोला जाता है। तो फाइनली जो है ये टिटैनी जो है लेड करता है डेथ को, इससे मृत्यु भी हो जाती है अंततः। ये तो हो गया हाइपोपैराथायरॉयडिज्म के, मतलब कि पैराथायरॉन पीटीएच के कमी से, अगर या कह सकते हैं कि अंडर सेक्रेशन हुआ तो, जो कि रेयर है, जल्दी होता नहीं है। अगर बात करें हाइपर पैराथायरॉयडिज्म की, हाइपर पैराथायरॉयडिज्म तो ये क्या क्या कॉज कर सकता है हाइपर पैराथायरॉयडिज्म, तो ये कॉज करता है ऑस्टियोपोरोसिस, और साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ hyper calcaemia, hypophosphatemia and hyper calciuria, ये सारी चीज़ें हाइपर पैराथायरॉयडिज्म से होती हैं। जब थायराइड पैराथायरॉयड हार्मोन जो है, that is parathormone या कॉलिप्स हार्मोन जिसे कहा जा रहा है, इसके, इसका सेक्रेशन क्या हो, अंडर कंट्रोल हो या कह सकते हैं अंडर सेक्रेशन हो, ठीक है, लोअर मात्रा में, लो मात्रा में, कम मात्रा में जो है इसका सेक्रेशन अगर हो रहा हो तो पैराथॉर्मोन का। तो यहाँ इस वीडियो में हमने बात किया पैराथायरॉयड ग्लैंड के location, structure, hormone and function, regulation of activity, hypo and hyper parathyroidism के बारे में। तो यहाँ हमारा वीडियो समाप्त होता है। इस वीडियो का अगर पीडीएफ आपको चाहिए हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको मिल जाएगा।